आत्मबोध का फल, कर्म बंधन से मुक्ति। चित्त का शांत हो जाना ही आत्मज्ञान की कसौटी है। जिसके मन में हलचल होती है उथल पुथल होती है, विक्षेप होते हैं, इसका अर्थ है कि उसे अभी आत्मज्ञान नहीं हुआ। चित्त की स्थिरता संसार को छोड़कर भागने वाले के लिए दुर्लभ है। भारी आडंबरों से आत्मज्ञान नहीं होता। आत्मज्ञान राजा जनक की स्थिति प्राप्त करने से होता है। वे शरीर, मन, अहंकार आदि से अपने को भिन्न आत्मवत अनुभव करने लगे थे। संसार के जो भी कर्म, भावना, विचार, त्याग, ग्रहण अच्छा बुरा आदि यो मन, अहंकार और शरीर से हैं। इन सबसे पार अपने को आत्म स्वरूप केवल चैतन्य अनुभव करने लगे थे। ऐसे भाव से वे चित्त की स्थिरता जो चित्त का स्वास्थ्य है को उपलब्ध हो गए थे। मनुष्य शारीरिक, मानसिक एवं वाणी के दुखों से दुखी होता है। ये क्या है? ये समझना बहुत ही जरूरी है। शारीरिक दुख वास्तव में शरीर ही सबसे बड़ी व्याधि है। इसके रहते हुए सुख संभव नहीं है। शारीरिक कष्ट, रोग, थकान, अपाहिज हो जाना, भरण पोषण के लिए शारीरिक श्रम करना और शारीरिक कई दुख हैं। मानसिक दुख, मन के तो अनेक दुख होते हैं, जैसे अभाव, अपमान, चिंता, महत्वाकांक्षा, हीन भावना, प्राप्त करने की चिंता, खोजने की चिंता, रखरखाव की चिंता, रक्षा की चिंता, संकल्प, विकल्प आदि। वाणी के दुख, गूंगा हो जाना, मन के भावों को बिना सोचे समझे व्यक्त करना, अपशब्द, कटु भाषण, मिथ्या भाषण, व्यर्थ प्रलाप, अधिक बोलना या आवश्यकता होने पर भी नहीं बोलना, ये आदि वाणी के दुख हैं। राजा जनक जी कहते हैं कि मैं उपयुक्त तीनों प्रकार के दुखों का त्याग कर आत्म आनंद में सुखपूर्वक स्थित हूँ। जो शरीर, मन एवं वाणी के दुखों से प्रभावित नहीं होता, वही आत्मा के आनंद की अनुभूति करता है। आत्मज्ञान प्राप्त करना ही सबसे बड़ा पुरुषार्थ है। इसी से उस पुरुष तत्व अर्थात आत्मा की उपलब्धि होती है। मनुष्य के कर्म दो प्रकार के होते हैं, एक स्वाभाविक, दूसरा कर्तव्य कर्म।
नंबर एक, स्वाभाविक कर्म प्रकृति अपने आप कार्य करती है, इन्हें करना नहीं पड़ता। जैसे सांस लेना, भोजन पचाना, हृदय का धड़कना, रक्त प्रवाह आदि समस्त कार्य अपने आप होते रहते हैं, नींद में भी होते हैं, अतः ये कर्म नहीं है। कर्तव्य कर्म, मनुष्य के सब कर्म कर्तव्य समझकर कुछ पाने की इच्छा से मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा के लिए करता है, भोग की वासना से सुख शांति, आनंद के लिए करता है, शरीर के पोषण के लिए, अपने विकास एवं उन्नति के लिए करता है, दूसरों की भलाई के लिए करता है। ये सब कर्म आत्मा द्वारा नहीं किए जाते क्योंकि आत्मा अकर्ता है। कर्तापन सुदेश्य एवं फलाकांक्षा से किया गया हर कार्य कर, कर्म ही है। यहाँ तक कि मोक्ष, मुक्ति, स्वर्ग प्राप्ति एवं शक्ति लाभ के लिए जो कुछ भी किया जाता है वह भी कर्म है। आत्मज्ञानी भी कर्म करते ही हैं, उन्हें भी खाने पीने और रक्षण संबंधी कर्म करने पड़ते हैं, पर वे अहंकार रहित होकर स्वाभाविक रूप से करते हैं। उन्हें ना कर्म करने का आग्रह होता है ना त्यागने का, क्योंकि आत्मा में स्थित हो जाने से उन्हें ये बोध हो जाता है कि कोई भी कर्म आत्मकृत्य नहीं है, प्रत्युत प्रकृति जन्य है। राजा जनक जी कहते हैं, मुझे ऐसा बोध हो जाने से अब अनग्रह जो कर्म करना आ पड़ता है उसे कर लेता हूँ, इसलिए मैं सुखपूर्वक हूँ। यहाँ शरीर में आसक्ति है, वहाँ अहंकार भी मौजूद रहता है। कर्ता के रहते जो भी किया जाए वह कर्म ही है। निष्कर्म का अर्थ कर्ता का अभाव, कर्म को छोड़ना, कर्म का अभाव या निष्क्रियता निष्कर्म नहीं है। यहाँ कर्म के पीछे उद्देश्य फलाकांक्षा नहीं है, वही निष्कर्म है। निष्कर्म अपेक्षा रहित होता है। कर्म छोड़ना ईश्वरीय कार्य में बाधा पहुंचाना है। कर्म को ईश्वरीय कार्य समझकर करना चाहिए। कर्ता केवल परमात्मा है, सब कुछ उसके लिए नियम से चल रहा है। जीवन और कर्म एक दूसरे के पूरक हैं, या तो दोनों रहेंगे अथवा दोनों छूटेंगे। कर्तापन से मुक्त होकर निमित्त मात्र बनकर कर्म करो। कुछ पाने के लिए कर्म करना सौदेबाजी है। एक बार हनुमान चालीसा पढ़कर फिर हनुमान जी के सामने लंबा चौड़ा मांग पत्र रख देना कोई साधना नहीं है। मांगना संसार है, नहीं मांगना साधना है। शरीर के लिए आवश्यक कर्म करने वाला स्वाभाविक रूप से कर्म करने वाला कर्म करते हुए भी कर्म बंधन से मुक्त रहता है। अज्ञानी निष्कर्म की साधना भी शरीर में आसक्त होकर ही करेगा। अतः ये दोनों भाव वाला होने से दोनों ही उसके लिए बंधन स्वरूप हैं।
राजा जनक जी कहते हैं, मैं इस देह के संजोग और वियोग दोनों से पृथक चैतन्य आत्मा में स्थित हूँ, इसलिए मैं सुखपूर्वक स्थित हूँ। अब कर्म, निष्कर्म आदि मेरे बंधन नहीं है। अहंकार एवं उसका परिणाम। अहंकार मनुष्य को जन्म से ही मिलता है। संसारी यदि अहंकारी है तो आश्चर्य नहीं, क्योंकि संसार का सारा खेल अहंकार का है। संसारी की उपेक्षा धार्मिक व्यक्ति में भी अहंकार अधिक होता है। अहंकारी हमेशा दूसरों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करना चाहता है। हम अपना भोजन, वस्त्र, मकान आदि का उपयोग भी उपयोगिता के आधार पर ना करके अहंकार की तुष्टि के लिए करते हैं। यूं यूं अहंकार बढ़ता है, व्यक्ति की श्रेष्ठता कम होती जाती है। मनुष्य भी प्रकृति का अंग है। प्रकृति के अन्य सभी अंग निरुद्देश्य जी रहे हैं, किंतु मनुष्य ने अपने जीवन का उद्देश्य निश्चित कर लिया है। उद्देश्य निश्चित करने से संघर्ष आरंभ होता है, जैसे धन संचय करने का उद्देश्य, तब शोषण, बेईमानी, भ्रष्टाचार आदि के रूप में संघर्ष अनिवार्य है। जो कार्य स्वभाव से होते हैं उनमें अहंकार निर्मित नहीं होता। राजा जनक जी कहते हैं, मैं आत्मज्ञान को उपलब्ध हो गया हूँ। जो मेरा स्वभाव है, लाभ हानि, अर्थ अनर्थ की दृष्टि से नहीं जी रहा हूँ। अब मेरे लिए ठहरने, चलने से जा सोने का ना कोई अर्थ है ना अनर्थ। ये कार्य स्वभाव से हो रहे हैं, ऐसा करके मैं सुखपूर्वक हूँ। इसी क्रम में राजा जनक जी कहते हैं कि मेरे सारे कर्म अब स्वभाव से अपने आप हो रहे हैं, प्रकृति के विरुद्ध कोई कर्म नहीं हो रहा। स्वभाव से जितना आवश्यक एवं अनिवार्य है उसमें लाभ हानि की चिंता एवं उद्देश्य निर्धारण की अशांति का कारण है। ज्ञानी इससे पार हो जाता है, जिससे उसे परम शांति मिल जाती है, जबकि संसारी इनसे दुखी, पीड़ित एवं तनावग्रस्त रहता है। अज्ञानी संसार में दुख ही दुख देखता है, उसे संसार में सुख कहीं दिखाई नहीं देता। वह दूसरों को दुख देकर भी स्वयं सुख प्राप्त करना चाहता है। राजा जनक जी कहते हैं कि मैंने अनेक परिस्थितियों और अनेक जन्मों में देख लिया, जैसे दुख अनित्य है वह भी नष्ट होगा, उसी प्रकार सुख भी अनित्य है, वह भी सदा नहीं रहेगा। ये सृष्टि का नियम है। अज्ञानी इन द्वंद्वों में पड़कर परेशान, चिंतित व दुखी रहता है। ज्ञानी इनसे पार हो जाने से सदा आनंद में और सुखपूर्वक जीता है। ये अवस्था मोक्ष या निर्वाण की अवस्था है।